UPSC Current Affairs Program में आपका स्वागत है मेरा नाम है विश्वजीत हम चर्चा करेंगे कि कैसे क्रितरिम DNA से कैंसर का इलाज संभव हो सकेगा दुनिया में अपनी तरह के पहले प्रियोग में शोत करताओं ने क्रितरिम DNA का उप्योग करके कैंसर कोशिकाओं को मारने का एक नया तरीका खोजा है जो भविश में इस बिमारी के इलाज का मार्ग प्रशस्थ कर सकता है दरसल टोकियो विश्वद्याले के शोत करताओं ने मानो गर्भाशे गरीवा के कैंसर और स्तन कैंसर से विद्पन DNA को लक्षित करने और मारने के लिए रसाइनिक रूप से संशलेशित हेर पिन के अकार के DNA का उप्योग किया है टोकियो विश्वद्याले के शोत करताओं की टीम ने बताया कि वे क्रितरिम DNA का उप्योग करके पारंपरिक कैंसर रोधी दवा उप्चार को समाप्त करना चाहते है गरतलब है कि पारंपरिक न्यूकलिट एसिड अर्थात DNA और RNA दवाओं का उप्योग आम तोर पर कैंसर के उप्चार के लिए नहीं किया जाता है इसमें समस्या यह है कि ये न्यूकलिक दवाएं कैंसर कोशिकाओं और अन्य स्वस्थ कोशिकाओं के बीच अंतर नहीं कर पाती है ये न्यूकलिक एसिड दवाएं स्वस्थ कोशिकाओं पर गलती से हमला करके रोगी की प्रतिरक्षा प्रणाली पर प्रतिकूल प्रभाव डाल सकती है आपको बता दें कि कैंसर कोशिकाओं में एक विशिष्टा होती है कि ये ओवर एक्सप्रेस कर सकती है जिसका मतलब है कि ये असमान्य कोशिकाओं अनियंतरित रूप से विभाजित होती है और RNA, DNA जैसे प्रोटीन या आन्यपदार्थ की बहुत अधिक प्रतियां बना सकती है जिससे वे समान्य रूप से कारे नहीं कर पाती हैं और संभावित रूप से कैंसर के विकास में योगदान करती है इसलिए इस वृद्धी को कम करने के साथ साथ इसे रोकने के लिए वेज्ञानिकों ने ओंकोलिटिक नामक कृतरिम DNA जोड़े बनाए हैं जिने OHP कहा जाता है वेज्ञानिकों ने एक परीक्षण में कृतरिम DNA को कैंसर सेल में इंजेक्ट किया जब DNA का सामना Overexpressed MIR21 नामक Micro RNA से हुआ जो कुछ कैंसर में अत्यधिक मात्रा में उत्पादित होता है तो इस कृतरिम DNA ने प्रतिरक्षा तंतर का निर्मार किया इसके अलावा इस कृतरिम DNA ने ना केवल कैंसर की कोशकाओं को मार डाला बलकि ये कैंसर उत्कों के आगे के विकास को रोकने में भी सक्षम थे आधियन में पाया गया कि यह परिक्षन मानो गर्भाशय ग्रीवा के कैंसर व्युत्पन कोशकाओं इस्तन कैंसर वित्पन कोशिकाओं और चूहों में घातक मेलनोमा वित्पन कोशिकाओं में पाए जाने वाले ओवर एक्स्प्रेस्ट MIR21 के खिलाफ प्रभावी था